अस्सलामुअलैकुम। आज हमारे किचन में बन रहा है लोबिया। रात को मैंने ये पानी में भिगो के रख दिया था। 2 कप मैंने लोबिया ले लिया है। इसको देखिए मैंने रात में भिगो दिया तो अब इसको गलने में बहुत आसानी होगी और ये साइज़ में थोड़ा सा बड़ा भी हो गया है। अब ये इजीली गल जाएगा। आप इसे देगची में भी गला सकते हैं, लेकिन मैं प्रेशर कुकर का इस्तेमाल कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने सॉल्ट और एक तेज़ पत्ता ले लिया है। वो मैं पानी में डाल के इसको प्रेशर दूंगी। प्रेशर कुकर में ये तकरीबन 10 मिनट में गल जाएगा, लेकिन आम देगची में अगर आप गलाएंगे तो आपको 20 से 25 मिनट लग सकते हैं। इसमें मैंने 1 कप पानी और ऐड किया था ताकि ये इजीली गल जाए। देखें आप ये कितना ज़बरदस्त गला है, बहुत ही सॉफ्ट हो गया है, लेकिन इतना गला है कि इसने अपनी शेप भी लूज़ नहीं करी है, शेप इसकी नहीं ख़राब हुई है। हांडी के जो चमचा है उसके हिसाब से हमने 2 चमचे जो है ऑयल शामिल करा है अपनी हांडी में। इसको हम हल्का सा गर्म करेंगे, ऑयल को तेज़ गर्म नहीं करना, हल्का सा गर्म करना है। फिर हम इसमें 3 जवे लहसुन के और 1 टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा डाल देंगे। इनको हमने बिल्कुल हल्का सा लाइट ब्राउन करना है। जब हमारे ये लाइट ब्राउन हो जाएंगे, ये देखें हमारे जो है लहसुन लाइट ब्राउन हो रहा है। अब हम इसमें प्याज शामिल कर देंगे। प्याज थोड़ी बारीक बारीक काटेंगे हम ताकि एक अच्छा सा जो है उसका पेस्ट भी बन जाए और प्याज जल्दी गल जाए। अब हम प्याज को फ्राई करेंगे ऑयल में। बिल्कुल लाइट फ्राई करिएगा, ज़्यादा डार्क मत करिएगा क्योंकि लोबिया का रंग वैसे भी डार्क होता है, तो हमारा जो है सालन काफ़ी डार्क कलर का बन जाएगा। लाइट ब्राउन कर लेंगे इसको। अब ये लाइट ब्राउन हो गया है तो इसमें मैंने 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर दिया है। इसको मैं थोड़ी देर फ्राई करूँगी। अदरक लहसुन को हम हल्का सा भूनेंगे। हल्का सा भूनने के बाद इसको हम जो है इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि हमारी प्याज का कलर जो है ना वो मज़ीद ज़्यादा ब्राउन ना हो जाए। अब इसमें हम 1 टीस्पून लाल मिर्च, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून हल्दी और हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर देंगे। अब इसको हम मसाले को दोबारा से भूनेंगे। मसाले में थोड़ा सा पानी ज़रूर ऐड कर देंगे ताकि जो है हमारा मसाला नीचे लगे ना देगची में। जब हम नोट करेंगे कि अब हमारा ऑयल जो है वो ऊपर आ गया है, ये देखें हमारा ऑयल ऊपर आ गया है। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर मैंने ले लिए हैं 3 मीडियम साइज़ के टमाटर, क्योंकि हमारा मसाला जो है वो टमाटरों से और प्याज से बनेगा। अब हम इनको अच्छी तरह से दोबारा भूनेंगे। तकरीबन 3 से 4 मिनट आपको इनको भूनना है और टमाटरों को इतना गलाना है हमें कि इनका एक पेस्ट सा बन जाए।
देखें टमाटर हमारे काफ़ी हद तक गल चुके हैं और ऑयल भी ऊपर आ गया है, लेकिन मैं ये सोच रही थी कि इसको मज़ीद अभी और कुक करना चाहिए और एक पेस्ट अभी भी इसका नहीं बना है, उसके लिए घोटने का इस्तेमाल किया है। जो हलीम घोटने में इस्तेमाल होता है वो घोटना हम ले लेंगे और उससे जो है हम इसको मज़ीद घोटेंगे ताकि ये टमाटर अच्छी तरीके से गल जाएं, क्योंकि अगर खड़े खड़े टमाटर होंगे तो उसकी लुक भी अच्छी नहीं आएगी और वो लोबिया में महसूस होंगे। घोटने की मदद से हमने इसको बिल्कुल पेस्ट बना लेना है। ये देखें हमारा अब अच्छी तरीके से जो है ना शोरबा बन गया है, बिल्कुल जो हम पेस्ट चाह रहे थे वो तैयार हो गया है। अब मैं इसमें लोबिया ऐड कर दूंगी। अब हम इसको इस मसाले के साथ चंद मिनट के लिए भूनेंगे मज़ीद, ताकि ये मसाला जो है लोबिया में जज्ब हो जाए। अब इसमें मैं जो लोबिया का पानी था जो प्रेशर कुकर में बच गया था वो थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। मैं इसमें पानी इतना ऐड करूँगी जितना मुझे इसको रखना है, ज़्यादा थिक भी ना हो रनी भी ना हो, क्योंकि मैंने इसको रोटियों के साथ सर्व करना है। ये देखें हमारा जो है मसाला और लोबिया बिल्कुल तैयार हो चुका है और यकजान हो गया है। सारा लोबिया में मसाला जो है वो जज्ब हो गया है और एक मुनासिब शोरबा भी तैयार हो गया है। आप इसे चावलों के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अब इसको मैं थोड़ा सा गरम मसाला मैंने ले लिया है, हाफ टी स्पून, और हरा धनिया इसको इसमें डाल दूंगी और बस थोड़ी सी देर के लिए इसको दम पे रख दूंगी। ये देखिए हमारा शानदार लोबिया की डिश तैयार हो गई है। आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। नेक्स्ट recipe मैं बहुत स्पेशल recipe लेकर आने वाली हूँ और उसमें मैं आपको चंद टिप्स भी दूँगी, ज़रूर वॉच करिएगा। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।